अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा, तो थैंक्स पर ज़रूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए जी मिलने आना ही नहीं चाहिए ची आप तुम टोस्टी हो न? जी और आप पशु भया की मैं पशु पतिनाथ की अभागन सास हूँ पर फोन तो फोन तो मालती नहीं किया था बेटा फिर वो का है? आती हो गिये भी उसको कुछ जरूरी काम था ना तो उसने मुझे पहले भेज़ दिया अंदर चले जी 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 कर दो कर दो कर दो पिताजी जी, पिताजी टेज, मेरी चपले कहा है? जी, पिताजी पिताजी क्या है ये सब ये घार है या कपाड़ गाना वो ये बैया दोल है वे पिताजी पिताजी बलाए तो वाँ ये कितनी लद्धी जामा करके रखियें वेड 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 इससे कहते कि तल रद्धी वाले को बलाकर ये अपने सामने रद्धी तुलवाए जी जी और हां वो वजन का काटा अपने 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 इस्तमाल करें उनके काटे मेरा पेरी का फूरा चाहन से साथा है वेड सब के भत्ते में से पैसे भी दिन बर टीवी तो चलता है रहता ना पिता जी तो सिर्फ दादा जी देखते है ना क्यों तेरी आँखों पे क्या प्त्ती बंदी रहती है पिता जी प्त्ती तो सिर्फ गानधारी के आँख में बंदी थी गानधारी अरे, अरे तो किजने सोच चाही नहीं, अगर गांदारी के आंको पट्टी वन दिती, ठोस्तर रामायन तो देखी नहीं होगी मुर्ख, वेद, वेद, पिताजी गांदारी महाबारत का चरित्रदा, ना कि रामायन का पिताजी, वे तो टीवी सीरिल की बात कर रहा था पिताजी, घाल से टेज, ये, कल ये मोटर साइकल पर सारे रद्धी रखके, वो स्टेशन के पास वाले रद्धी वाले को देदेना, वामन वामन, पिताजी? ना मैं उसका पैठो बिटा मालती, मालती को तुम्हारी बड़ी चिंता लगी रहती है बेटा, जिस दिन से उसे ये पता चला है न कि तुम्हारी शादी इस घर में होने वाली है बस उसी दिन से वो इसी चिंता में रहती है कि कहीं वो लोग तुम्हारा वो हाल न कर दें जो उन्होंने उसका किया था है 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 भगवान बहुत काम कराते है न निर्दई तुमसे देखो यहाथ आँटी मेरे हाथ हमेशा से ऐसे ही है कुछ नहीं वहाँ न को ऐसे ही मालती भी ऐसे ही कहा करती थी लेकित क्या करें हमारे घर के संसकार ही ऐसे हमारे घर की लड़कियां अपने घर की बाद किसी को नहीं बताती अपने माँ बाप को भी नहीं पता है कितना काम करवाते थे मेरी बेटी से, साथ साथ लोगों का खाना, जाडू पोचा, कपड़े, बरतन, एक दिन भी चैन की सांस नहीं लिए मेरी बेटी ने उस खरना, चलो इतना सब होने के बावजूद, अगर उसे प्रेम प्यार पूरा मिलता है, तो भी जैसे दैसे वो अपनी जिंदगी वहां काट लेती, लेकि तुभी बताओ बेटी, जब किसी औरत को पधी का प्यार पूरा ना मिले, तो वो मुफ्त में अपनी जिंदगी क्यों खाते वहां पर, लेकिन किसी एको तो आवाद उठानी पड़ेगे, पिताजी, इसकी हिम्मत है मेरे बाहरेदी, कुरता क्यों उतार रहा है? खंड लगजाएगी भिठा, अचा एक बात बता, कि तो आख अब करता लंबा हो गया है तो गिज गया है? क्या हो गया रहा है भाई? दादाजी, कि हान पिता जी बना है? पिताजी बनने बड़ा मुश्किल है दादाजी यह तू मुझे बता रहा है दादाजी मनने से पहले मैं भी पिताजी रह चुका हूँ हूँ बिता दादा जी है बड़ी औी टा rechts आप हमारे पिताजी के पिताजी हैं फिर भी हमें आप से बिल्कुर डर्नayı लगता और अपने पिताजी से उत्रा ही डर लगता है चलो, हम कमरा साफ करें भी है और वरना पिताजी आ गया तो हमारे दुला ही हो जाएगी और आपको तो पता ना कि आज पिताजी को डिश्चार्ज मिल सकता है और अकर पिताजी से पहले टोस्टी बापी आगे ना तो पता है तादर जी वो क्या कहेंगी राजीन ये पढ़ाई छूड कि तुम ये सब क्या करें रहा चलो, चलो, चलो अरे क्यान अरे इधरा, इधरा अरे अल्बम है फोटो आल्बम मेरे काल से पिताजी और मा की शादी की है भाया हभी मैंने हमेशा एकोशिश की भावी कि जाहे कुछ भी हो जाए मैं आपके किलाफ एक एक शब नहीं बोलूगा मुझे लगा था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा हम फिर से सब वैसे ही रहेंगे जैसे आपके शादी के कुछ दिन बाद तक रहते थे पर आपने और आपने मेरी वो अमीद भी तोड़ दी भावी आपकी वज़ा से आपकी वज़ा से पशुभी यह मुस्को राना भूल के पिताजी को दिल का दूसरी मार दोरा पड़ा शिर्फ आपकी वज़ा से भावी I hate you I hate you, I hate you, भावी भाया यह यादे यह यादे पिताजी से जितनी दूर है उत्र अच्छा है अच्छा बहुत दुख देखा है मेरी बेटी ने उस खर में बहुत सदाया है उन लोगोंने उसको अंटी माफ करना पिता जब भी उन दिनों की आद आती है न तो हांसू अपने आप निकलाते क्या-क्या सपने देखे थे आमने अपनी बेटी के लिए जब रिष्टा लेकर रहे थे न तो कितनी बड़ी-बड़ी बात ने की थी इन लोगोंने राज करेगी आपकी बेटी हमारे गर में, राज सिर्फे बठाके रखेंगे अम उसको हमारे गर में बेटी नहीं है माल्दी के आने से बेटी की कमी पूरी हो जाएगी अच्छा उभ लंगवान ने इन लोगोंको बेटी नहीं दी तो पतानी क्या हाल करते है जालिम उसका मुझे कुछ समझ में नी आ रहा है मुझे यहाँ में मालती जी ने बुलाए कहा है वो मुझे जाना है मुझे देरी हो रही है प्लीज आप बिठानी और आजाएगी वो बहुत मुख्किल से समली है मेरी बीटी कई दिनों तक उसने न कुछ खाया न पिया रात को नीन से उठकर इधर उधर चलने लगती थी कभी सपने में रोटियां गिनती थी तो कभी साडियां कभी अचानक उठके बैठ जाती और चिनलाती थी मुझे मत मारो, मुझे मत मारो बहुत दुख से है मेरी बेटी में उस घर में जैन की सास लीजिए जैन की सास तो मैं तब लुगा रहा डॉक्तर जब आप मुझे छोड़ देंगे यहां से मैं बिल्कुर ठीक हूँ ये बात मैं आपको बताऊंगा या आप मुझे बताएंगे क्या बताऊंगा आपको ये शादी का बौसम है अब भीट लगी होगी मेरी साड़ी की दुकात पे बच्चे अकले सब नहीं समाल पाते हैं मुझे जाना ज़रूर ये लवा आप जानते हैं कि आपको दिल का दौरा पड़ चुका है किसी भी तरह का स्ट्रेस आपके लिए खतरनाक हो सकता है सिस्टर फाइल दिखाईए बड़े बुज़र्गों ने कहा छेदी लाल चतरुवेदी जी कि चिंता चिता समान होती है इसलिए आप चिंता करना बिलकुल छोड़ दीजिए बिलकुल ये जान है तो जान है रिपोर्ट तो ठीक है लेकिन इन्हें आराम की सक्ट जरूरत है तो मैं आराम ही तो करना चाहता हूँ ना घर जाकर बहुत दिन से घर पे आराम नहीं किया और घर वालों के साथ कुछ दिब बिताने का मौका भी मिल जाएगा अरे नहीं जेनिलाल चतरवेडी जी इतनी अच्छी देखबाल हॉस्पिटल में हो सकती है उतनी अच्छी देखबाल घर में कहां और चैसी लूट यहां पे चलेगी वो घर पे कहां मेरा मतलब है वह यहां लीटे रहने के 2000 रुपे प्रती दिन दे रहा हूँ अब वो तो पच्चाएंगे ना अगर घर पे रहूँगा तो तो आप तुझे डिस्चार्ज करें लेकिए इसके लिए हमें अपने सीनियर डॉक्टर से बात करनी होगी उसके बाद ही हम कुछ बता पाएंगे आपको एक काम करना होगा मुझे इसके लिए एक टेस्ट और करना होगा अगर वो नॉर्मल है तो आप लोग इन्हें घर ले जा सकते हैं यहाँ पढ़ाओ तब से पचासों टेस्स कर चुके हैंगे अब एक टेस्ट और उसका भी पैसा देना पड़ेगा यह तेज इतनी सारी जब टेस्ट हमने करवाई है तो एक काम करना ओफ हमारे माद दुकान में कैसे हम दस साधी लेने पे एक एक साधी मुफ्त में दे देते हैं इसा उनको बोल, ये एक टेस्स मुफ्त में करवा दे एक हाम का पैसा है यार आप अगर इसी तरह एकसाइट होते रहे तो आप कभी डिस्चारज नहीं हो पाएंगे टेस्ट ठीक आएगा है नहीं लिट जएए लिट जएए प्लीज आराम करें प्लीज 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 देखो बेटा तुम हमारी बेठी जैसी हो इसलिए हम ये सब तुम से कह रहे हैं वर्ना तो हमारे वकील ने हमें मना किया हुआ है कि उस घर के किसी भी सदस्य से बात ना करें अरे भर भर के दहिश दिया उनको हमने कपड़ा, कहना, समाल, और तो और नकज भी साभाज हम कर गए एक में आप इतनी देर से बोल रही हैं और मैं सुन रही हूं लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो भी आप बोलेंगी उस पर मैं विश्वास कर लूँगा उसी घर में मेरी भी शादी हुई है लेकिन मेरे परवार वालों से इन लोगों ने एक भी चीज नहीं ली तो क्यों करो में आपकी बात का विश्वास बोलिये ये थो वही बात हो गई न बेटा ये नौसो चुहे खाके बिल्ली हर्ज को चली अरे ये ही तो वो लोग चाहते हैं दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि वो दहेज के कितने खिलाफ है उन्होंने अपने बेटे की चादी में एक भी पैसा नहीं लिया लेकिन देखना किसी न किसी बात पर चाला किसी वो लोग तुम्हारे मापाप से पैसा निकलवागी लेंगे आओ पिटा तेज तुम पर हाथ उठाता है जी नहीं नहीं आई हो ना बहुत जल्दी इन चतूरवेदियों के रंग पता चल जाएंगे तो देवरबत तमीजी से बात करते हैं सासूर डाटता है पर पती पती तो हाथी प्लीज प्लीज अगी प्रोब्लम नो प्रोब्लम लेकिन वो ऐसे इंसान नहीं है जो अपनी ही पत्मी पर हाथ उठा जिस तन लागे सो ही तंचानी अपने मुझे यह क्यों बुलाए इस सब इस सब बेकार की बाते सुनाने के लिए यह जानते हुए कि मैं उस घर की बहुं हुए आप यहां बैठका मेरी फैमिली की इंसर्ट कर रहे हैं ऐसी वैसी बाते कर रहे हैं आप क्या एक्सपेट करती हैं तो मैं यह बैठके सुनूँ उन पर विश्वास करूँ वैसे आउंटी मैं आपके इंफिमेशन के लिए बता देते हैं कि वहां मुझ पर कोई हाथ महीं उठाता है और नहीं किसी भी प्रकार का बुरा सुलूप किया जाता है मेरे से मेरा पती मेरी जेट मेरे ससुरजी, मेरे देवन सब बहुत अच्छे बहुत अच्छे तो प्लीज आप तो मेरी चिंता नाहीं करें नमस्ते, मैं चलती हूँ बिटव दो मेरिट बस दो मेरिट के लिए रुख जाओ मेरी बेटी आती होगी एक बार एक बार बन उसका चेहरा देख लो उससे उसका दुखडा सुन लो उसके बाद तुम्हें मेरी सचा ही खुद ही पता चल जाएगी अब फिर मानना नमानना तुम्हारे उपर रख जो पीता कहा है वो आपकर चेहले अचाथ भई अचाथ भई जो कितार तेरह लाज दूते कहा है वोगले हो पतिए आपकर ने आपकर लाजए आपकर केशिया लुख कितार अरे शरीव है थोड़ा बात उपर निचे तो होता रहता है हाँ तो वह उनको देखने दीजे ना पिताजी अच्छा डॉक्टर साब इनकी तब्यवत कैसी है अगर आपको लगता है कि ने कुछ दिन और यहां रुखना चाहिए तो क्या बात कर रहा है पागल हो गया है क्या देखिए अगर आप बाद बाद पर इस तरह हाइपर होंगे तो मैं आपको डिस्चार्ज नहीं करूँ आ अगर मैं हाइपर नहीं हुआ तो यहीं ना मतलब दिस्चार्ज तो कर सकते हैं दिगा नहीं रहुगा है पर देखिए जितना गुसा करने की मनाई है उतनी ही मनाई एक्साइटमेंट के लिए भी है कि देखिए आप खुश रहा कीजिए टेंशन और स्ट्रेस दोनों ही मेजर कारण है हाइपर टेंशन और हार्ट की डीजिस के लिए अब आप घर जा सकते हैं अब आप मेरे साथ है मैं आपको डूस और डॉन समझा देगा यह था जा चलता तो शर्मा जी मैं अभी तक यहीं पे लेटा रहता या फिर कि ऐसा तो नहीं है शर्मा जी या आपको ये डर है कि मैं घर पर रहा तो आपकी बेटी का काम बढ़ा दूगा कि मैं ने इनका इसा बिल्कुल मतलब नहीं था कैसी बाते कर रहे हैं इनका मतलब तो यह था कि देखिये देखिये कितनी सीरियस हो गई मैं मजा कर रहा था आपने तो डराई दिया हूँ मैं मैं आती हूँ मैं मैं आती हूँ महाँ तेच अलो हलो टोस्टी टोस्टी कहा हो तो वो अच्छली अब क्या हूँ अब कुछ काम था पिताजी को अच फाइनली डिस्चार्ज कर दिया है आज दिन भर पिताजी सावाली पूछते रहे कि भाईया कब मुझे यहां से निकाल रहे हूँ इतनी देर तक क्यो लिठा के रखा है इतने पैसे क्यों लेते हूँ यह हॉस्पेटल है यह होटल है बच्चे बन गे थे अजय कर दो तक किसे देज़िए झालो मा था जो फो दो इनने वे नहीं अच्छ आग आएंगा मा बहुत हो गया चलो मैड़ कर दो नहीं खिए पहुआ के लिए ठीजिए यहां महां आए भुष्य को भी आपने साथ ले आई देख ले अब चलो ए यहाँ? हाँ माँ आप चले! बेठाब, अए उससे एक बर मिल तो ले! वागल हो गई हो माँ, बहुत हो गया अप, चलो! बाए हाँ, ओके बाए अमने तुम पर भरोसा गिया और तुमने? अँटी आप अचानक से क्या बाए तो पशुपतिनात को अपने साथ लेकर आई है ना? पशुपया यहाँ? माँ माँ कहीं पशुपया ने मुझे यहाँ देख लिया तो? बाए यहाँ माँ झाल